वही कुछ का खाल सा वही कुछ की फते आज जसी आप जीनाल जो वीडियो संजी करन जा रहे हैं हाँ उपाई हर पजन सिंग सोडी जी ने आप लिखी है एक कटना ओना दे जीवन वीच बापरी हते ओना ने अपने हतियां आप लिखी इस कारके इस गलते किसे परकारदा कोई शंका नहीं रहे जानता पर फिरवी कुछ लोग इसनू गुर्मत दे उल्ट समझनगे पर ए वारता पाई हर पजन सिंग सोडी नाल ओहना दे जीवन वीच बापरी आउ गल कर दे हां आज दी वीडियो वारे पाई हर पजन सिंग सोडी लिखते ने कि सान उनी सो तेती आसदे महराज नरिंदर सिंग दे ना होते एक कंपनी खोली जिसता काम चीर दे द्रक्ता विचो गंदा ब्रोजा कड़ना सी अते दासनू केंदे इस कंपनी दा डिरेक्टर बनंदा सुपाग भी प्रापत होया बाकी डिरेक्टरा ने दासनू केहा कि तुम मुंडा आने तु अपने दुजे डिरेक्टर समेत रिशी के इश पहुंचे जा अते नाल ही खचर लेके कुछ समान लादा लिया अते नोकर अते को मियार लेके उत्थो चाल पे पाईसाफ लिख देने की कई पड़ाव कर दे हो यसी को जानी पटी दे एक अदवानी नाम दे आला दखाई दिता जिसते दोने पास चोटें जहीं कोठडिया सथान अते संहने दो वड़े कम्रे सफ एक कमरे और आप लिख वरांदा सी पाई वड़े कम्रे वीचे एक खाली जगा सी ते दूजे बची नायचेकर लगार यां सब्स समान थे विच कुछ पुराणे रिका दुकानदार कोड़ पहुंच गे समान लेके जाद असी बाप वाच चले ता दुकानदार ने पुछिया तुस्सी कित्थे जा रहे हो ता ज़रोसी केंदे असी उनन दस्या कि असी उस कोठी विचे रहना ता दुकानदार कहने लगा पाई ओ ता बड़ी खतरनाक जगा थेना जायो पर केंदे मैं परवाना किती ती चल प्याम तो उड़के पिंड ने नंबरदार नो बुला ले आया अते नंबरदार ने वी केंदे सानू बंगले विचे जान तो रोग दिता ता किहा कि इस बंगले विचे ना जाओ इसे बहुत कोश हो चुकिया बड़े पूद पर अते केई रेंजर आये ते अपनी जान गो आ वे ठे तो उसी अपनी जान ना गोआओ इस बंगले विचे ना जाओ जरू नंबरदार ने सारी वारता दसी की उते की की यदे किमे कीमे होया पर फिर वी केहं देने नंबरदार ने बड़ा समझाया अते कहा कि आजमाई होई जगानों दुवारा जमोना मूर्खा दा काम होंदा पर पाई हर पजन सिंग ने उस दी परवा ना कीती तक गुरुबानी दा आसरा लेंदे होई बंगले वालनू चाल पे एनू वेक के नंबरदार केहन लगा तुसी में नू लेके दे देओ कि मैं था नू समझाया पर तुस कि मैं नू सारी कहाणी दसी पर इहना ने अपनी मर्जी कीती हुण हने राहोंड तो पहला पाई हर पजन सिंग बंगले विच पहुँच गे खचरवाला तक में आरोना नू छाटके बापस आगे बंगले विच पहुँच गे सब तो पहला उहना ने दरक्तरीक टेहनी काट के उस उपर 108 वार ताती वाहुन लगी बार बर्मसंडाई शब्द दे समपूरन शब्द दा पाठ कीता अते बंगले द्वाले रामकार कर देती पाई हर पजन सिंग दे मानवी चाया कि पताने दिन चड़ना भी है कि नहीं कुछ खापी लेए फिर कहंदे ने पाई साहवन के नहीं आते उन्हा दे नोकर ने राज के खादा सलाह किती की राध उन्ह एक जाना जागदा रहे दूजा जावे तांगाक जो जीकर कोई खट्रा होवे तां सुत्छ फे पे न्हु साबदान किता जासके पहला नोकर सौंग गया अते पाई हर पजन सिंग जागदे रहे पर उना नो नीद भी के थोणी सी क्योंकि मोदा डर भी बार बार सता रहा सी कि अज़ थोड़ा जह समाही लंग्या सी कि दूर तो एक शेर दे गर्ज दी आवाद सुनाई दिती होडी होडी ओवाज उना दे कोड़ों दी गई दास ने समझया कि शेर आदम खो रहा है उस शेर नो ओना दी बू आगी होवेगी ताहिए दरवल वदद आ रहा वदेरे नेड़े आके ज़द शेर फिर गर जाते नोकर गेंदेने जो और नल टीक मार के बिहोश हो गया पर पाई हर पजन सिंग वाही गुर वाही गुर रजाब कर दे हुए बेंती का रहे सी यह सचे पाशा सानू बचाओ के दिन अखीर ज़दो शेर कोड पहुंचिया ताब बार ले पासे वागदे के चश्मे वीचे उसने पाणी पीता पाणी पीके उथों चला गया उस्तो बाद पाई हर पजन सिंग ने सुखदा सा लेहा ते हुर जोशनाड नाम जपन लागबे पाई साव लिख देने किस तो बाद हुण बारी यागी पूता दी अते होना ने कुपहने रे वीचे बड़ियां प्यानक वाजा करणी शुरू करदतीयां अते पाई साव केंदे इदर दास ने वी नाम दा खंडा होर जोर नाल खड़कोना शुरू करदता इनने पूता ने दरक्त तोड़के केंदेने कमरे दी शातूते सुटने शुरू करदते अते जद काड़ काड़ दी वाज आवे ता दास इदर उदर पजे केते दरक्त हे ठाना आजामा ए सेलसला फिर कुझ चिर्मगरों खतम हो गया अते उस्तोबाद वड़े वड़े पथर सुटने राम करदते पहला वाँगी जद पथरां दे डिगन दी वाज सुनाई दिती ता होर तड़ाके नाल नाम जपना शुरू करदता गुरू सहिवजी दी किर्पानाड बंगले दी चाहरे पासे रामकार कड़ी होन करके ओ अंतरवड़न दी हिम्मत ने सी कर सकते अखीर नों पूता ने अपने दाल गल्दी ना देखके बिजली दी कराहट वर गी अवाज कड़ी ता दास ने समझा कि मकान दी शातो ते किते जोरदार बिजली डी गी पाई पाई हर पजन सिंग केंदे कि मैं भी होशी दी हालत विचे पताने किना चरपे आ रहे हां जदो होशाया ता देखिया कि उहना कोड आग बाड़ रही सी उहना ने अग जानवरा तो बचनली पाड़ी होई सी पाई हर पजन सिंग इस तो अगी लिख देने कि नीम भी होशी दी हालत विचे उहना ने समझा कि शायद ए अग उहना नो साड़ देवेगी अथे पाई हर पजन सिंग सोन जे होगे अथे मूँ विचो अवाज न निकली सुर्त नाली सिमरन कर दे रहे नाली एनी शक्ती आई कि पाई हर पजन सिंग उठके बैट गे अथे जोर जोर नाल नाम जपन लगबे ताकि पैदूर हो सके पाई साव केंदे ने कि इमें करदय करदया रात लंग गी अते दिन चड़ाया अते उहना रनोकर अजे तक भी होशी प्यासी उदर पिंटरा नमबरदार बहादर सिंग वी अपने चार-पंच साथिया समेत मिशाला बाल के उहना नो विखन वास्ते आ गया उहना दी पैरांदी अवाजतों पाई हर पंच सिंग ने समझया कि शायद पूद दुबारा आ गयने जद नमबरदार ने उहना दी साथी सिद्धे ही ब्रांडे विच पहुंचे ता पाई हर पंच सिंग ने सोचया कि बाहर दी रामकार शायद किदरे टुटी रह गई इस ख्याल नालोना ने कमरे अंदर वी को हूर रामकार कर देती इनी देनों नमबरदार ने दर्वाजा खड़काया पर पाई हर पंच सिंग दर्वाजा खोलनों त्यार नहीं सी उहना ने सुनेया होया सी कि पूद सा नाल साम लाके बंदे दी जान कर देने ते जद उहना ने दर्वाजा खड़काया ता दास होर कुछ कहन दी बजाए जोर नाड वाही ग्रू कहन लग पया जिसनों सुनके बाहरों नमबरदार बोलिया जीता है जीता है ते दास ने उसी आवाज पशान के दर्वाजा खोल दीता उस सारी जाने अंदर आके उन्हें जूंदा वेके हैरान रहे गे ते दास ने पैरा ते डिग पे दीवता समझन लग पे ते पाई हरपनिल सिंग ने दसे आ कि ये मेरा नोकर रादा भी होश पिया इस विचारे दा कोई परबंद करू ते उस वास्ते पिंटतों गरम दोद मगवाया गया ते उस दे मुझ पाया गया अते कुझ देरवार उसने अखा खोलिया पर चीक मार के केंदे फिर भी होश हो गया फिर कुझ चीर उसने मालश कर दे रहे अते किदरे दिन चड़े उसनों होश आई अते पाई हरपजन सिंग केंदे समा बहुत प्यानग बितिया सी पर उहना ने किसे नुए कल परगट नहीं होन दिती उहना बंगले विचे लगपाग केंदे फिर एकमी ना रहे पर मुड़ के कदीव कोई जेही कटनानी बापरी अते इस तो बाद सारी पासे कल फैल गई ते लोक तीन चार दिन दा सफर करके उहना नुए विखन वास्ते होंदे अते उना नुए देवते समझन लगबे पर उहर पजन सिंग सोटी नाडवा पर ये सारी बार ता तो एस सिख्या मिल दी है गुरुबानी अते नाम सिमरन विज ऐनी शक्ती है कि गुप्त पैड़ियां रूहां भी बंदेरा कुझे निवकार साग दिया पर लोड है सची शर्ता अते गुरु सहफते विश्वास दी वाही कुची का खाल सा वाही कुची की फत है